आज हम आपके लिए लेकर आए हैं New York time best selling लेखक Tom Conelon की बेस्ट सेलिंग किताब वन परसेंट Formula का कंप्लीट हिंदी बुक समरी। आज हम उस पुस्तक की समरी के बारे में जानेंगे जिसमें बताया गया है कि कैसे हम अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हर रोज एक प्रतिशत सुधार करके एक दिन अपने लक्ष्य तक पहुँच सकते हैं। वन परसेंट Formula एक बेहतरीन पुस्तक है जिसे पढ़कर आप अपने कारोबार, नौकरी तथा जीवन को नई ऊंचाई पर ले जा सकते हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं Tom Conelon की किताब वन परसेंट Formula का complete Hindi book summary. Chapter first, ये परिवर्तन का समय है। लेखक कहते हैं कि कोई भी खेल या प्रतिस्पर्धा हो, गोल्ड मेडल जीतने वाले और चौथे स्थान पर आने वाले के बीच का औसत अंतर केवल एक प्रतिशत का होता है। इसका मतलब है कि असाधारण और असाधारण रूप से असाधारण के बीच का फर्क सिर्फ एक प्रतिशत होता है। आप हर व्यक्ति से किसी भी चीज़ में सौ प्रतिशत बेहतर नहीं बन सकते, लेकिन आप सैकड़ों चीज़ों में एक प्रतिशत बेहतर जरूर बन सकते हैं। आप हर समय जीत नहीं सकते, लेकिन अगर आप किसी चीज़ को कल से बेहतर करते हैं तो आपके पास हमेशा एक विजेता का दिल होता है। हर व्यक्ति महान नहीं बन सकता, लेकिन वह अभी जहाँ है उससे बेहतर अवश्य बन सकता है। ओलंपिक का भी आदर्श वाक्य यही है, ज़्यादा तेज, ज़्यादा ऊंचा और ज़्यादा शक्तिशाली, ना कि सबसे तेज, सबसे ऊंचा, सबसे शक्तिशाली। इसलिए सफलता पाने का सबसे आसान तरीका यह है कि आप लगातार छोटे और लक्ष्यबद्ध सुधार करते रहें। ये आसान नहीं होगा, आपको अपनी कुछ पुरानी आदतें छोड़नी होगी, काम करने के पुराने तरीके बदलने होंगे और अपने तथा दूसरों के बारे में अपने कुछ विश्वास भी त्यागने होंगे। चैप्टर टू, प्रेरणा को बढ़ाने वाला विपरीत तरीका। लेखक कहते हैं कि प्रेरणा को बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका है कार्य को बढ़ाना। आप किसी कार्य को जितना ज़्यादा करते रहते हैं, आप उसे करने के लिए उतने ही ज़्यादा प्रेरित होते हैं। इसीलिए अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा कार्य करेंगे तो आपको ज़्यादा प्रेरणा मिलेगी। ये खुद को पोषण देने वाली सतत चक्र है। इसमें सबसे अहम सवाल है कि हम शुरू कहाँ से करते हैं। इसका जवाब है कि आप कोई भी कार्य करके शुरुआत कर सकते हैं, चाहे वह कार्य कितना भी छोटा क्यों ना हो। और एक बार जब आप उसमें सफलता हासिल कर लेते हैं तो आपकी प्रेरणा बढ़ जाती है, फिर आप उसे ज़्यादा करते हैं। इससे आपकी प्रेरणा और भी बढ़ जाती है और ये चक्र सतत चलता रहता है।
किसी भी कार्य को करने और अपने प्रेरणा को बढ़ाने के लिए ये आवश्यक है कि आपके लक्ष्य स्पष्ट होने चाहिए। आपको इस बारे में स्पष्ट होना चाहिए कि आप खुद से क्या चाहते हैं और क्या नहीं चाहते हैं। यदि आप ऐसे कार्य करते हैं जो आपके लक्ष्य की दिशा में कोई योगदान नहीं देता है तो आप बस अपना समय बर्बाद कर रहे हैं। कोई भी कार्य करने में आपको दो मुख्य बातों को याद रखना चाहिए। पहली, आपको सही कार्य करना है। दूसरी, आपको कार्य को सही तरीके से करना है। सबसे पहले तो आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि आप जो कार्य कर रहे हैं वह सही कार्य है, यानी आप प्रभावकारी बन रहे हैं। फिर जब आपको यकीन हो जाए कि आप सही कार्य कर रहे हैं तो आपको उसे करने में कार्यकुशल होना पड़ेगा, यानी उसे सचमुच अच्छी तरह करना पड़ेगा। कई बार लोग उन कार्यों को करने में सचमुच अच्छे होते हैं जो उन्हें बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए। चैप्टर थर्ड, निजी सफलता की भौतिकी। स्वयं को ज़्यादा शक्तिशाली कैसे बनाएं? लेखक कहते हैं कि आपको बैठकर उन परिस्थितियों का इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है जो आपको सक्रिय होने के लिए विवश कर दे। आप एक इच्छा शक्ति वाले इंसान हैं, इसलिए आप वह कार्य कर सकते हैं जो आप करना चाहते हैं। अपने जीवन के किसी एक क्षेत्र को बेहतर बनाने के लिए कोई एक कार्य करें और एक बार जब आप खुद को कार्य करके गति में ले आते हैं तो आप गति में ही बने रहते हैं। न्यूटन का नियम भी यही कहता है, निष्क्रियता उत्कृष्टता की चाह रखने वाले हर व्यक्ति की शत्रु है, क्योंकि ये आपको आगे नहीं बढ़ाती है बल्कि गतिहीन विश्राम की अवस्था में बनाए रखती है। एक बार जब आप गति में आ जाते हैं तो आप उस शुरुआती निष्क्रियता से उबर चुके हैं जो आपको अपनी जगह पर रोके हुए थी। उस बिंदु पर आपने गति की जो शक्ति बनाई है वह आपको आगे बढ़ाती रहती है। अगर आप सही दिशा में चल रहे हैं तो आप प्रगति करते रहेंगे जब तक कि कोई बाहरी शक्ति रोक ना दे। हाँ, कई बार बाहरी परिस्थितियाँ आपको रोक देती है, कई बार आपका उन पर कोई नियंत्रण नहीं होता, लेकिन हर बार आप इस नियम का प्रयोग करके खुद को गति में ला सकते हैं और हर दिन अपने जीवन में एक प्रतिशत सुधार करके अपने लक्ष्य की दिशा में आगे बढ़ सकते हैं। लीवरेज भौतिकी एक नियम है जिसका प्रयोग हम अपने दैनिक जीवन के कार्यों को उत्कृष्ट बनाने में कर सकते हैं। लीवरेज व्यवहार में एक छोटे से परिवर्तन की शक्ति को बढ़ा देता है। इसकी बदौलत आप एक छोटा सा परिवर्तन करके ज़्यादा बड़ा परिणाम या सुधार देख सकते हैं। आप जो भी कार्य करते हैं उसमें छोटा सा सही परिवर्तन आपके लगाए प्रयास की तुलना में ज़्यादा बड़े परिणाम देता है। किसी भी क्षेत्र में जो लोग शिखर पर हैं, वह उच्च लीवरेज वाले कार्यों के अवसर पहचानने और उनका इस्तेमाल करने में बहुत निपुण होते हैं। हम जानते हैं कि अगर हम अपने कार्य करने के तरीके में छोटा परिवर्तन कर दे तो लीवरेज की शक्ति के कारण हमें ज़्यादा बड़े आकार के परिणाम मिल सकते हैं। आपको परिणामों पर ध्यान केंद्रित नहीं करना चाहिए, आपको तो उन व्यवहारों पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए जो ज़्यादा आकार के परिणाम उत्पन्न करते हैं। आपको ऐसे कार्यों को पहचानने और शुरू करने की ज़रूरत है जो ज़्यादा बड़े परिणाम उत्पन्न करें। इसे ट्वेंटी एटी सिद्धांत कहते हैं। हमें अपने कार्यों में उन छोटे परिवर्तनों पर ध्यान केंद्रित करने की ज़रूरत होती है जो हमारे परिणामों में बड़े परिवर्तन उत्पन्न करें। जब आप तालाब के बीच में एक पत्थर गिराते हैं तो इससे लहरें उठकर बाहर की ओर फैलती है, पूरे तालाब पर असर डालती है। और यही एक प्रतिशत के फॉर्मूले के साथ होता है। एक बार जब आप अपने कार्य करने के तरीके में सही परिवर्तन शुरू करते हैं तो प्रभाव बाहर की ओर फैलता है और प्रवेश के शुरुआती बिंदु के आसपास सभी संबंधों को प्रभावित करता है। ये सिद्धांत आपके जीवन के हर पहलू पर लागू होते हैं, चाहे वह आपका कार्य हो, सेहत हो, फिटनेस हो या कोई नई योग्यता को सीखना या पुरानी योग्यता को निखारना हो। चैप्टर फोर, अभ्यास निपुण क्यों नहीं बनाता और इस बारे में क्या करें। जीवन में सफल या माहिर होने के लिए आपको अपने आसपास की स्थितियों पर ध्यान देना होता है और अपने आप को प्रतिक्रिया में उनके अनुरूप इस तरह डालना होता है ताकि आप हमेशा आगे बढ़ते रहें। आपको ये समझ लेना चाहिए कि अगर आपको सिर्फ प्रतिरोध ही मिलता है तो शायद आपको थोड़े अलग कोण पर अपने लक्ष्य की ओर जाना चाहिए। अपने लक्ष्य को जान लें, फिर सही दिशा पर ध्यान केंद्रित करें जो आपको उसकी ओर ले जाती है। यह एक अत्यंत महत्वपूर्ण चीज़ है जो एक प्रतिशत के फॉर्मूले के बारे में जान लेना चाहिए। इस दुनिया में स्वाभाविक जैसी कोई चीज़ नहीं होती, सब कुछ अभ्यास पर निर्भर करता है। अगर आप किसी चीज़ में अच्छा बनना चाहते हैं तो आपको अभ्यास करना होगा, केवल अभ्यास। दरअसल सर्वश्रेष्ठ लोगों में सर्वश्रेष्ठ बनने के लिए आपको दस हज़ार घंटों का अभ्यास करना होगा।
आप जीवन के किसी भी चीज़, व्यवसाय, गणित, विज्ञान, संगीत, साहित्य, शतरंज, ताश, चाहे जो हो, में उत्कृष्टता हासिल करना चाहते हो तो इसके लिए आपको दस हज़ार घंटों के सुनियोजित अभ्यास की ज़रूरत होती है। वैज्ञानिकों को नैसर्गिक प्रतिभा का धनी एक भी ऐसा व्यक्ति नहीं मिला जो इतने अभ्यास के बिना शिखर पर सिर्फ इसलिए पहुँच गया हो क्योंकि उसमें नैसर्गिक प्रतिभा थी। यदि आप अभ्यास में समय और प्रयास लगाते हैं तो आपको सुधार दिखेगा और यदि आप सुधार देखना चाहते हैं तो आपको अभ्यास करना होगा। तीस साल के अनुभव वाले बहुत से लोगों के पास दरअसल तीस साल का अनुभव नहीं होता है। उनके पास तो एक साल का अनुभव होता है, जिसे उन्होंने तीस बार दोहराया है, क्योंकि उन्होंने कभी भी विकास या विस्तार किया ही नहीं। एक बात जो आप जान लें, केवल दस हज़ार घंटे अभ्यास करके आप शिखर पर नहीं पहुँच सकते हो। यहाँ अभ्यास के घंटों के मात्रा से ज़्यादा उनकी गुणवत्ता के बारे में और गुणवत्तापूर्ण अभ्यास को सुविचारित अभ्यास कहते हैं। सुविचारित अभ्यास खास तौर पर प्रदर्शन को बेहतर बनाने के लिए किया जाता है। इसके साथ सृजनात्मक फीडबैक भी ज़रूरी होता है। आपको नियमित रूप से कुछ समय ठहर कर अपने प्रदर्शन की समीक्षा करनी होती है। आपको ये आकलन करना होता है कि आपने कितना अच्छा काम किया और अगर वैसा ही कार्य करते रहे तो अगली बार उसमें सुधार कैसे कर सकते हैं। आपको कोई भी कठिन कार्य करने की स्वेच्छा से पहल करना चाहिए, क्योंकि जब आप कोई भी पर्याप्त चुनौतीपूर्ण चीज़ चुनते हैं तो ये सीखने और विस्तार करने का आपको मौका प्रदान करता है। आपको कभी भी अपनी तुलना दूसरों से नहीं करनी चाहिए। अपनी तुलना खुद से ज़्यादा उपयोगी होती है। सबसे ज़्यादा मायने ये रखता है कि आप अपने वर्तमान स्वरूप से एक प्रतिशत बेहतर बन जाएँ। आपको ये यात्रा वहाँ से शुरू करनी पड़ती है जहाँ आप इस वक्त हैं। आने वाले कल के बारे में सोच सकते हैं और शायद भविष्य के सपने भी देख सकते हैं, लेकिन वर्तमान में अपना सर्वश्रेष्ठ करना ही नियम है। आशा अच्छी चीज़ है, लेकिन यदि आप कार्य नहीं करते हैं तो ये खास तौर पर उपयोगी रणनीति नहीं है। बहुत से लोग सकारात्मक विचार सोचते हैं, लेकिन किसी ऐसी योजना पर अमल नहीं करते जो हमें सपने साकार करने की दिशा में ले जाने वाले कार्य करने के लिए विवश कर दे। आप सिर्फ इच्छा नहीं कर सकते, आपको कार्य करना होता है। आपको अपने लक्ष्य तक पहुँचने की कुंजी ये जानना है कि आप कहाँ जाना चाहते हैं और वहाँ पहुँचने के लिए आपको कौन से कार्य करने की ज़रूरत है, और फिर लगन व प्रयास आपको वहाँ पहुँचा देगी। सफल होने के लिए हम सभी को एक चीज़ करनी पड़ती है और वह है सबसे पहले बैठ जाएँ और सटीकता से ये पता लगाना है कि हम कहाँ हैं।
इसके लिए तथ्यों को निर्ममता से आकलन करना पड़ता है। जब आप मुसीबत में होते हैं तो बाहरी मदद खोजना तो समझदारी का काम है, लेकिन आप दूसरों पर निर्भर नहीं रह सकते हैं। वे आपके लिए हर चीज़ कर दें, कोई मदद नहीं करता, सब कुछ आपको खुद ही करना होता है। चैप्टर फाइव, तीस दिन का फॉर्मूला जो आपकी ज़िंदगी बदल देगा। हर मनुष्य आराम के दायरे में रहना चाहता है, लेकिन जब भी आप कोई नई चीज़ सीखते हैं या करते हैं तो आपके मस्तिष्क में नए कनेक्शन बनते हैं। आप एक आदत चुन लें, किसी चीज़ को करने का तरीका जिसे आप बदलना चाहते हो। छोटे और निश्चित परिवर्तन का लक्ष्य बनाएं। यदि आप बहुत बड़े और मुश्किल परिवर्तन का लक्ष्य बनाते हैं तो ये जोखिम रहता है कि आप अंत में नाकाम या हतोत्साहित हो जाएंगे। कार्य करने के उस तरीके को तीस दिनों तक हर दिन अपनाएं। तीस दिनों के अंत में ये एक आदत बन जाएगी जो स्वचालित होगी। इसके बाद आप कोई दूसरा छोटा परिवर्तन करने की ओर बढ़ सकते हैं। एक महीने तक हर दिन इसका अभ्यास कर सकते हैं, फिर अगले परिवर्तन की ओर बढ़ सकते हैं। हर साल आप अपने जीने और कार्य करने के कम से कम बारह पहलुओं को स्थायी रूप से बदल सकते हैं। जब तक आप खुद को और अपने जीवन को जब तक बेहतर बनाना चाहते हैं तब तक इस प्रक्रिया को जारी रखकर लाभ ले सकते हैं।